Namaskar Dosto, हमारे Pichale video mein humne dekha एक एडवाइज़र अपना पावरफुल और प्रोफेशनल इंट्रोडक्शन किस तरीके से दे सकता है। इस पावरफुल इंट्रोडक्शन से एडवाइज़र का खुद का आत्मविश्वास तो बढ़ेगा ही, साथ ही साथ प्रॉस्पेक्ट का भी कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और वो आपके पावरफुल इंट्रोडक्शन से इम्प्रेस होकर आपके साथ बात करने में दिलचस्पी लेगा। अब इतने बढ़िया इंट्रोडक्शन के बाद क्या? हेलो फ्रेंड्स, मैं Milind Walawalkar, development officer and SBA from MDO two, आप सभी लोगों का आज के हमारे इस नए वीडियो में स्वागत करता हूं, जिसका टॉपिक है फाइनेंशियल हेल्थ चेकअप। आइए अब जानते हैं इंट्रोडक्शन के बाद हम हमारी बात आगे कैसे बढ़ाएंगे। तो यहाँ पर हम प्रॉस्पेक्ट को कुछ इस तरीके से अप्रोच कर सकते हैं। सर, मैं एक प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहा हूँ जिसका नाम है फाइनेंशियल हेल्थ चेकअप। इसके तहत मुझे सौ परिवारों को मिलना है और उनसे मैं दस प्रश्न पूछने वाला हूँ। आपको उन दस प्रश्नों का जवाब बस यस या नो में देना है, जिसके लिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा पाँच मिनट लग सकते हैं। सर, यह काम हम दोनों मिलकर भी कर सकते हैं या तो हम यही जानकारी फ़ोन पे भी ले सकते हैं। आप क्या चाहेंगे, हम दोनों मिलकर इसके ऊपर बात करें या आप यही जानकारी मुझे फ़ोन पे देना पसंद करेंगे? दोस्तों, यहाँ पर एक बात हमें पक्की मालूम है कि प्रॉस्पेक्ट हमें अवॉइड करने के लिए हमें फ़ोन पे ही जानकारी देना पसंद करेगा, क्योंकि हर प्रॉस्पेक्ट की ये एक सोच होती है कि अगर इसे मैंने घर बुला लिया या पर्सनली मिलना चाहा तो ये मुझे ज़रूर कुछ ना कुछ बेचने की कोशिश करेगा। इससे अच्छा है कि मैं इसे फ़ोन पे ही निपटा लूँ। अगर प्रॉस्पेक्ट में फ़ोन पे ही हमें जवाब देना पसंद किया तो हम यहाँ शुरुआत करेंगे। तो सर, क्या हम शुरू करें? बस पाँच से दस मिनट लगेंगे, ज़्यादा नहीं। सर, मेरा पहला प्रश्न है, क्या आपने अपनी सालाना आमदनी के दस गुना बीमा किया हुआ है? सिर्फ यस या नो में जवाब दीजिए। क्वेश्चन नंबर टू, सर क्या आपको पता है कि आपके रिटायरमेंट के बाद आज की लाइफस्टाइल मेंटेन करने आपको हर महीने कितना पैसा लग सकता है? क्वेश्चन नंबर थ्री, सर क्या आपको पता है आपके बच्चों की शिक्षा और शादी के लिए कितना पैसा लग सकता है?
क्वेश्चन नंबर फोर, क्या आपके परिवार का पर्याप्त हेल्थ कवर है? क्वेश्चन नंबर फाइव, क्या आपकी मृत्यु पश्चात आपका हाउसिंग लोन या दूसरा कोई भी लोन बाकी हो सकता है जो आपके परिवार को भरना पड़े? क्वेश्चन नंबर सिक्स, सर अगर आपको कुछ हो जाए तो क्या आपका परिवार बिना कोई आमदनी के घर का खर्च चला पाएगा? क्वेश्चन नंबर सेवन, क्या आज आपके बैंक में अगले छः महीने का घर खर्च चले इतना सेविंग है? क्वेश्चन नंबर एट, सर क्या आपको विश्वास है आज तक आपने जो सेविंग किया है उससे आपके सारे फाइनेंशियल गोल्स पूरे हो सकते हैं? सर आखिरी दो सवाल। क्वेश्चन नंबर नाइन, क्या आपके पास आपके परिवार के सारे फाइनेंशियल गोल्स लिखित रूप में है? सर मेरा आखिरी प्रश्न, क्वेश्चन नंबर दस, क्या आपके पास कोई आपका डेडिकेटेड फाइनेंशियल प्लानर है जो हर साल आपके पास आकर आपके गोल अचीव करने में आपको मदद कर रहा हो? दोस्तों ये दस अहम सवाल है ज़्यादातर जिसके बारे में प्रॉस्पेक्ट कभी सोचता ही नहीं। एक बात का ध्यान रहे, हम यह जानकारी सिर्फ यस या नो में लेंगे। इससे ज़्यादा जानकारी मांगने की कोशिश की तो शायद प्रॉस्पेक्ट को संकोच हो सकता है। इन दस प्रश्नों से प्रॉस्पेक्ट विचार करने के लिए मजबूर हो गया है और अब हम उसे थोड़ी सी बाकी की जानकारी लेंगे, जैसे उसका पूरा नाम, उसके परिवार के बाकी के सदस्यों का नाम और डेट ऑफ बर्थ। अगर प्रॉस्पेक्ट ने हमें कुछ प्रश्नों के जवाब नो दिए हैं तो ये हमारे लिए एक हॉट प्रॉस्पेक्ट हो सकता है, क्योंकि उस नो का जवाब ढूंढने के लिए और उसका प्रोविजन करने के लिए हम उसे मदद कर सकते हैं। और जिन प्रश्नों के जवाब उसने यस करके दिए हैं वहाँ पे बड़ी विनम्रता से हम प्रॉस्पेक्ट को पूछ सकते हैं कि सर क्या मैं जान सकता हूँ इस प्रश्न का उत्तर आपने यस दिया है तो इसकी क्या राशि हो सकती है? अगर उसने इस राशि का प्रावधान इन्फ्लेशन माने महंगाई को ध्यान में रखते हुए किया है तो ठीक है, अदरवाइज हमें उसे इस गोल को अचीव करने के लिए इन्फ्लेशन के साथ गैप एनालिसिस करके बताना पड़ेगा। दोस्तों ये दस प्रश्न भले भले लोगों को झंझोड़ देते हैं, उन्हें सोचने के लिए मजबूर करते हैं और कई लोगों की तो रात की नींद हराम हो जाती है। और यही दस प्रश्न हमारे एडवाइज़र को प्रॉस्पेक्ट के घर में एंट्री लाने के लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। बस ये प्रश्न पूछते समय एक बात का ध्यान रहे कि ये बहुत इमोशन के साथ और एक्सप्लेन करते हुए कस्टमर को पूछने बहुत ज़रूरी है। जिन प्रश्नों का जवाब प्रॉस्पेक्ट यस करके दे रहा है वहाँ पे प्रॉस्पेक्ट को अप्रिशिएट करना भी बहुत ज़रूरी है। दोस्तों हमारा हर एडवाइज़र अगर हर दिन सिर्फ एक ही फाइनेंशियल हेल्थ चेकअप करे तो प्रॉस्पेक्ट के कई सारे गोल्स, फाइनेंशियल गोल्स अचीव करने में वो उसकी मदद कर सकता है। कई लोगों का मेडिक्लेम का प्लानिंग हो सकता है, तो कुछ लोगों का बच्चों का एजुकेशनल और मैरिज प्रोविज़न हो सकता है, तो कई लोगों का रिटायरमेंट प्रोविज़न भी कर सकता है। यहाँ पर हमारे एडवाइज़र को कहीं ना कहीं अपना एक्सपर्टाइज दिखाने का मौका मिल सकता है और उस परिवार का एक डेडिकेटेड एडवाइज़र, माने जैसे फैमिली डॉक्टर होता है वैसे एक फैमिली एडवाइज़र बनने का मौका मिल सकता है। इस फाइनेंशियल हेल्थ चेकअप के ऊपर जितना सीरियसली काम हो सकता है उतना ही उस एडवाइज़र को अपने बिजनेस में ग्रोथ मिल सकता है। धन्यवाद दोस्तों, आज के लिए इतना ही। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।